Bougainvillea का जो प्लांट है उसमें फ्लावर नहीं आ रहे हैं, ये बहुत सारे गार्डनर्स का एक इशू रहा है हमेशा से, और वो लोग बहुत कुछ तैयार करते हैं, बहुत कुछ आ, कोशिश करते हैं अपने Bougainvillea में, तब जाके कहीं बहुत मुश्किल से उनके प्लांट में flowering शुरू होती है। लेकिन इस वीडियो में मैं ऐसी दो tricks आपको बताऊंगा कि आपका bougainvillea plant जितना भी पुराना है, जितना भी नया है, उसमें flowering ज़रूर होगी, क्योंकि ये दोनों tricks ट्राइड एंड टेस्टेड हैं और मैं अपने इस bougainvillea plant जो आप सामने देख रहे हैं इसमें ये दोनों चीज़ें फॉलो कर चुका हूं और मुझे बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स मिले हैं। आप देख रहे देख सकते हैं सामने कि इसमें ऑलरेडी flowering हो रखी है और नए नए फ्लावर्स भी आ रहे हैं। Bougainvillea का एक एक्साइटिंग चीज़ मैं आपको बताता हूँ। लोग ये पिंक पिंक कलर को, जो ये पेटल्स हैं, इनको फ्लावर समझते हैं। एक्चुअली Bougainvillea का जो फ्लावर ये वाइट है, ये वाइट कलर का फ्लावर होता है और ये जो इसकी पेटल्स हैं ये एक्चुअली इसको प्रोटेक्ट करने के लिए होती हैं। तो फ्लावर इसका ये सफ़ेद रंग का होता है। तो आइए बात करते हैं उन tricks के बारे में। मेरा नाम अक्षय है और मैं आप सब लोगों का the right gardening YouTube channel में स्वागत करता हूं। पहली ट्रिक का नाम है फ्रेंड्स डिफोलिएशन। डिफोलिएशन से मेरा क्या मतलब है, जब कभी आपका जो Bougainvillea का प्लांट है उसमें बहुत ज्यादा पत्तियां आ गई हैं, बहुत ज्यादा लीव्स ग्रो हो गई हैं, तो आप क्या करिए, थोड़ी सी लीव्स उसकी गिरा दीजिए। ये देखिए, आपने ये देखा होगा, ये नीचे से मैंने थोड़ा सा प्लांट को डिफोलिएट किया हुआ है। तो ये रेगुलरली मैं अपने प्लांट को डिफोलिएट करता रहता हूं, जिसकी वजह से मेरा जो प्लांट होता है वो एक रीसेट मोड में चला जाता है और रीसेट मोड में जाने की वजह से वो उसको ये सिग्नल जाता है कि हाँ, मुझे फिर से अपनी एनर्जीज को फोकस करना है। डिफोलिएशन की वजह से मेरे एक तो दो फायदे हुए हैं। एक तो इस प्लांट में flowering बढ़ गई है, दूसरी जो ये स्टेम्स होती हैं ये स्टेम्स थोड़ी मोटी हो गई हैं, थोड़ी सख्त हो गई हैं, क्योंकि एनर्जी का जो स्टोर होता है प्लांट में, जब आपका प्लांट पुराना हो जाता है तो डिफोलिएशन जब आप करते हैं तो रीसेट मोड में जाने की वजह से वो अपने रिसोर्सेज को फिर से एलोकेट करता है और जो ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं उनमें प्लांट वो रिसोर्सेज को इन्वेस्ट करता है। जैसे कि अगर ओवरऑल हेल्थ में प्लांट उन रिसोर्सेज को इन्वेस्ट करेगा तो आपके प्लांट के जो स्टेम्स हैं वो भी हेल्दी बनेंगी और फ्लावर ग्रोथ भी अच्छी होगी। और आप सामने देख रहे देख सकते हैं तीनों ब्रांचेस में flowering हो रही है और नई लीव्स भी आ रही हैं और इसमें नए फ्लावर भी बन रहे हैं, जैसा कि मैंने आपको बोला। तो डिफोलिएशन एक बहुत ही अच्छी ट्रिक है जो आप लगभग हर अपने bougainvillea plant में फॉलो कर सकते हैं। डिफोलिएशन में और किसी प्लांट में फॉलो करने की कोई सलाह आपको नहीं दूंगा, क्योंकि मैंने खुद ट्राई नहीं किया है और इसलिए मैं कोई भी सलाह आपको नहीं देता जो मैं खुद ट्राई नहीं करता। Bougainvillea में ये ट्राइड एंड टेस्टेड मेथड है, ये मैंने खुद ट्राई किया हुआ है। आप जब कभी भी ज्यादा पत्तियां आ जाए आपके bougainvillea plant में, उसको थोड़ा थोड़ा सा डिफोलिएट कर दीजिए और वो जो पत्तियां जो आप तोड़ेंगे वो यहाँ पे इसके गमले में ही डाल दीजिए ताकि वो fertilizer की तरह काम करे। fertilizer को धीरे धीरे डिकम्पोज हो जाएंगी और वो प्लांट को ही फ़ायदा पहुंचाएँगी। दूसरी और आखिरी ट्रिक है और जो सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिक है वो ये है कि Bougainvillea का जो प्लांट है वो कभी कभी flowering इसलिए नहीं करता क्योंकि उसमें लोग जो है एक तरीके का शेड्यूल नहीं बना पाते। वाटरिंग शेड्यूल की मैं बात कर रहा हूँ और वाटरिंग शेड्यूल से मेरा मतलब है आपके Bougainvillea के प्लांट को आपको स्ट्रेस में डालना पड़ेगा। ये एक बहुत मुश्किल चीज़ है, जो गार्डनर्स हैं वो अपने पौधों से इतना प्यार करते हैं, वो किसी तरीके के स्ट्रेस में अपने प्लांट को नहीं देख सकते। और ये मैं खुद भी एक्नॉलेज करता हूँ, मैं खुद भी मानता हूँ कि मैं अपने पौधों को किसी भी तरीके के स्ट्रेस में नहीं देख सकता। लेकिन Bougainvillea एक ऐसा प्लांट है वो उस स्ट्रेस को एक फ्रेंडली वे में लेता है और बहुत ज़्यादा उस एनर्जी से जो एक शॉक आता है वो उस एनर्जी को रीएलोकेट करके वो flowering को बूस्ट कर देता है। आपने देखा होगा ये Bougainvillea की जो मेरी मिट्टी है, ये मिट्टी कितनी सूखी पड़ी है, ये देखिए कितनी सूखी है। इसको अगर मैं बहुत जोर से दबा रहा हूं तब जाके ये टूट रही है और ये देखिए बिल्कुल सूखी मिट्टी पड़ी हुई है और ये जानबूझ के मैंने इस प्लांट की जो मिट्टी है वो सूखी रखी हुई है। हालांकि इतनी सूखी मिट्टी अगर आप किसी और पौधे के करेंगे तो उसकी जो लीव्स है वो बिल्कुल लटकना शुरू हो जाएंगी, बिल्कुल ढीला ढीला सा हो जाएगा वो प्लांट आपका। लेकिन आप ये Bougainvillea का प्लांट मेरे आप सामने देख सकते हैं, इसमें अच्छी तरीके से ग्रोथ भी हो रही है और flowering भी हो रही है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो शॉक होता है, ये जो ड्रॉट का स्टॉक शॉक होता है, ये जो आपको Bougainvillea का प्लांट है वो एक फ्रेंडली वे में लेता है और flowering को बूस्ट करता है। ये तो ये जो दो tricks हैं ये मैंने बहुत मुश्किल से सीखी थी, बहुत रिसर्च करके मैंने सीखी थी, इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। आप भी अपने Bougainvillea के प्लांट में ये tricks को शेयर करिए, फॉलो करिए और देखिए किस तरीके से अमेजिंग flowering आपके Bougainvillea plant में होती है। मैं एक चीज बताऊंगा कि अगर आपका Bougainvillea का प्लांट थोड़ा नया है, अगर आपने कटिंग से उगाया है और बिल्कुल नया प्लांट है आपका, तो ये आप tricks उसमें फॉलो मत करिए। अगर आपका प्लांट पुराना है और उसमें फिर भी flowering नहीं हो रही है तो ये दोनों tricks आप अपने पुराने Bougainvillea प्लांट्स में फॉलो कर सकते हैं और अमेजिंग रिजल्ट्स पा सकते हैं। इसके अलावा कुछ और एक्सपीरियंसेस अगर आपके रहे हैं Bougainvillea plant को ग्रो करने के लिए तो आप comment सेक्शन में बता सकते हैं मुझे, मुझसे सब मेरे साथ शेयर कर सकते हैं ताकि बाकी लोग भी उन एक्सपीरियंसेस से कुछ सीख सकें। और इस वीडियो के बारे में अगर आपका कोई भी सवाल है, कोई भी क्वेश्चन है, कुछ कंफ्यूजन है, आप पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ comment सेक्शन में करके बताइए, मैं आपको उसका जवाब दूंगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक comment शेयर जरूर कर दीजिए। और अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक SUBSCRIBE नहीं करा है तो प्लीज़ कर लीजिए, ताकि रेगुलरली ऐसी ही tricks एंड टिप्स मैं आपके साथ प्लांट्स की शेयर करता रहूं। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ध्यान रखिए friends. Thank you, good bye.